This news is sponsored by Heera Banquet Hall, fully air conditioner at Syed Ali Chabutra near Shah Ghaus Hotel. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका इस्तकबाल A18 Telangana News के ख़ास खबरनामे पर। आज सात अगस्त सैटरडे का दिन है। आइए नाजरीन देखते हैं आज का ख़ास खबरनामा। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड ने सिकंदराबाद और हैदराबाद के काजियों से गुजारिश की है कि वो एक्स्ट्रा फ़ी ना ले और बिना तहक़ीक़ात के शादीशुदा जोड़े को तलाक या खुला की सर्विस ना दे। वक्फ बोर्ड ने काजियों को हिदायत दी कि शादीशुदा जोड़े को करीब तीन महीने का वक्त दे सोचने के लिए और आखिरी फैसला करने के लिए। T S W B chief Mohammad Salim ने कहा कि तीन महीने के वक्त में मियाँ बीवी को सोचने वक्त मिलेगा तलाक और खुला के लिए। काजियों को ये भी हिदायत दी गई कि फ़ौरन सर्टिफिकेशन जारी ना करे। तलाक देने के बाद ज़रूरी है कि शादीशुदा जोड़ा यानी मियाँ बीवी को वक्त दिया जाना चाहिए सोचने के लिए। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन यानी GHMC ने नया अंदाज़ अपनाया है बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट इशू करने के लिए। इस नए सर्विस में आवाम को GHMC ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं है एप्लीकेशन सबमिट करने सर्टिफिकेट के लिए, बल्कि ख़ुद कॉरपोरेशन उनके लिए सर्टिफिकेट जारी करेंगे। एक हफ्ते का टाइम दिया जाएगा हॉस्पिटल को डिटेल्स अपलोड करने, जिसके बाद खुद कॉरपोरेशन सर्टिफिकेट जारी करेंगे। ये नया अंदाज़ सर्टिफिकेट जारी करने का आवाम के लिए राहत होगा। इस कोरोना वायरस की तीसरी लहर को मद्देनजर रखते हुए तेलंगाना ने अपना स्टॉक जमा लिया है, जैसे मेडिसिन, बेड्स, ऑक्सीजन और दीगर चीज़ें। तेलंगाना हुकूमत ने खुसूसन मेडिसिन और कोविड नाइन्टीन मरीज के लिए सामान मंगवाए हैं। इस कोविड नाइन्टीन तीसरी लहर का सामना करने एक्सपर्ट्स का खौफ है कि ये कोरोना वायरस की तीसरी लहर बच्चों को मुतासर कर सकती है। Doctor Gangadhar Taduri, officer special duty O S D Telangana chief minister के लिए, उन्होंने इवेंट के दौरान बात करते हुए कहा कि करीब अठारह हज़ार चार सौ अस्सी कोविड नाइन्टीन बेड्स बनाए गए हैं बच्चों के लिए और ग्यारह हज़ार बेड्स गवर्नमेंट सेक्टर के तहत बनाए गए हैं। करीब तीन हज़ार नौ सौ अड़तालीस बेड्स आई सी यू के हैं और सात हज़ार दो सौ पचास बेड्स ऑक्सीजन सप्लाई के साथ दस्तियाब है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने थर्सडे के दिन स्टेट गवर्नमेंट से बातचीत करते हुए ऐलान किया कि आने वाले गणेश चतुर्थी के बारे में उन्होंने कहा कि अभी तक कोरोना की वबा ख़त्म नहीं हुई और गणेश चतुर्थी के जश्न में बड़ी तादाद में आवाम शिरकत करने का डर है। चीफ जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बी विजय सेन रेड्डी ने छः दिन दिए हैं गणेश चतुर्थी के तैयारियों के लिए। बेंच ने यह भी कहा कि एक पिटीशन फाइल की गई है। एडवोकेट मामड़ी वेणु माधव ने पिटीशन फाइल किया। ये चाहते हैं कि हुकूमत हुसैन सागर लेक को साफ रखे और गणेश चतुर्थी और दीगर त्यौहार के वक्त हुसैन सागर साफ रहना चाहिए, गंदगी नहीं रहनी चाहिए। शाही नगर बालापुर पुलिस स्टेशन हदूद में कॉर्डन सर्च ऑपरेशन मुनक़िद किया गया, जिसके तहत राहगीरों के आईडी कार्ड्स, बाइक पेपर्स चेक किए गए और जिनके पास बाइक पेपर्स नहीं थे या नंबर प्लेट नहीं थे उनकी गाड़ियां जब्त किए गए।
आज के दिन इतिहास लिखा गया। नीरज चोपड़ा जो इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं टोक्यो ओलंपिक्स में, एथलीट्स मेंस जैवलिन के खिलाड़ी हैं। आज इन्होंने अपना फाइनल देते हुए इतिहास कायम किया। ओलंपिक गोल्ड मेडल हासिल करके नीरज चोपड़ा दूसरे इंडियन बनते हैं जो एथलीट्स में गोल्ड हासिल किए। पहले शूटिंग में अभिनव बिंद्रा ने हासिल किया 2008 में। सारे हिंदुस्तान को नीरज चोपड़ा पर गर्व है।